Hello everyone, welcome to our YouTube channel. तो आज मैं बहुत ही इंटरेस्टिंग करंट अफेयर टॉपिक पे बात करने वाली हूँ। जितनी भी फेमस पर्सनालिटी का अभी रिसेंटली निधन हुआ है उनके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत हेल्पफुल, इनसे क्वेश्चंस बनते ही बनते हैं। हर एग्जाम में एक या दो क्वेश्चन इनसे बनते ही हैं। जितनी भी फेमस पर्सनालिटी है उनके निधन हमें पता होना चाहिए कौन कौन से हैं। अभी जनवरी, फरवरी, मार्च पूरा मैं डिटेल में लेकर आई हूँ, तो बने रहना इस वीडियो से, ठीक। सो, अगर हम बात करते हैं मार्च की, मार्च से स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं कुमुद बैन मणि शंकर जोशी जी का, ठीक है। इनका जो यहाँ पर हम मैंने साइड में जन्म भी लिखा है और मृत्यु की डेट भी लिखी है, ठीक है। 31 जनवरी 1934 को इनका जन्म हुआ था, 14 मार्च 2022 को इनका निधन हो गया। अभी रिसेंटली इनका निधन हुआ है, ठीक। तो फिर अगर हम बात करें तो कौन है, ये आंध्र प्रदेश के पूर्व राज्यपाल थी और इनका 88 वर्ष में इनका निधन हो गया था, ठीक है। और इन्होंने 26 नवंबर 1985 से 7 फरवरी 1919 तक आंध्र प्रदेश के राज्यपाल के रूप में कार्य किया है। वह शारदा मुखर्जी के बाद राज्य की दूसरी महिला राज्यपाल बनी थी। जोशी 3 बार राज्यपाल की सदस्य भी रह चुकी है। ऐसा क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि जो अपने आंध्र प्रदेश है वहाँ की कौन-कौन सी महिला राज्यपाल थी। पहले शारदा मुखर्जी थी, फिर उसके बाद कुमुद बैन बनी है, ठीक है। तो ये इनके बारे में डिटेल में था। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं रफ़ीक तरार के बारे में। इनका जन्म हुआ 2 नवंबर 1929 को और निधन हुआ इनका 7 मार्च 2022 को। इनके बारे में हम बात करते हैं ये कौन थे। ये थे सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश और पाकिस्तान के राष्ट्रपति रफ़ीक तरार का 92 वर्ष की आयु में निधन हो गया, ठीक है। और मोहम्मद रफ़ीक तरार का जन्म पीर कोट पाकिस्तान में हुआ था। वहीं हम बात करें, उन्होंने 1991 से 1994 तक सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में कार्य किया। उन्होंने 1989 से 1991 तक लाहौर उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में भी कार्य किया है। बाद में उन्हें 1997 से 2001 की अवधि के लिए पाकिस्तान के राष्ट्रपति बने। ये डेट याद करना थोड़ा टफ है, लेकिन याद करना पड़ेगा क्योंकि ऐसा पूछ सकते हैं कि कब कब ये न्यायाधीश बने, कब ये लाहौर के बने और कब पाकिस्तान के राष्ट्रपति बने। इनके बारे में क्वेश्चन पूछा जा सकता है क्योंकि ग्रेट पर्सनैलिटीज़ हैं, इनके बारे में क्वेश्चन बन सकता है, ठीक। नेक्स्ट हम बात करते हैं रॉडने विलियम मार्श के बारे में। ये कौन है? ऑस्ट्रेलिया के पूर्व क्रिकेटर या फिर wicket keeper Rodney William Marsh का एडिलेड ऑस्ट्रेलिया में निधन हो गया। इनके बारे में और जानते हैं हम। वह टेस्ट क्रिकेट में शतक बनाने वाले पहले ऑस्ट्रेलियाई विकेट कीपर थे। उन्होंने 3 शतकों के साथ अपना करियर समाप्त कर लिया था, फिर उसके बाद उनका रिटायरमेंट हो गया था, ठीक। उन्होंने एक विकेट कीपर द्वारा 355 आउट करने का टेस्ट रिकॉर्ड बनाया था। जितना भी इनके बारे में ग्रेट वर्क है वो सब मैंने इंक्लूड कर रखा है, ठीक है। ये ऐसा क्वेश्चन बन सकता है। ये तो हमें पता चल गया कि रॉडनी विलियम मार्श का निधन हो गया है। उन्होंने क्या-क्या ग्रेट काम किए, जैसे 355 आउट करने का उन्होंने टेस्ट रिकॉर्ड बनाया है, ठीक है। ये बात हमें पता होनी चाहिए।
नेक्स्ट हम बात करते हैं जनरल स्नूथ फ्रांसिस रॉड्रिग्स के बारे में, ठीक। ये कौन थे, क्या थे, इनके बारे में जानते हैं। इनका जन्म 19 सितंबर 1933 में हुआ और अभी निधन हाल में ही हुआ है 4 मार्च 2022 को, ठीक। जिन्होंने 1990 से 1993 तक भारतीय सेना के प्रमुख के रूप में कार्य किया था और 88 वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया, ठीक। नेक्स्ट बात करते हैं जनरल सुनीत फॉरेस्ट रोड्रिग्स 2004 से 2010 तक पंजाब के राज्यपाल भी रहे। इनका ये पूरा नाम है जनरल सुनीत फ्रांसिस रोड्रिग्स, ठीक। पंजाब के राज्यपाल भी रहे। उन्होंने नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर बोर्ड में दो कार्यकालों की सेवा भी दी है। तो इन्होंने कहाँ कहाँ काम किया, जैसे पंजाब के राज्यपाल रहे और नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजरी बोर्ड में भी इन्होंने काम किया है, ठीक। अभी हाल में इनका निधन हो गया। नेक्स्ट बात करते हैं हम शान वाने के बारे में। इनका जन्म हुआ था 13 सितंबर 1969 में और निधन हाल में ही हुआ है 4 मार्च 2022 को, ठीक। तो ये कौन थे? ये थे ऑस्ट्रेलिया के महान स्नीपर और सैन वान का 52 वर्ष की आयु में निधन हो गया। बहुत ही हाल में ही निधन हुआ है इनका, बहुत छोटी उम्र में ही निधन हो गया, ठीक है। तो सैन वॉन ने 145 टेस्ट में 708 विकेट लिए हैं। यह 1999 में ऑस्ट्रेलिया के साथ विश्व कप विजेता भी थे, इसीलिए अपने में ही ग्रेट पर्सनैलिटी बन जाते हैं क्योंकि ये विजेता कप में रहे थे, ठीक है। 2013 में उन्हें आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया था। उन्होंने राजस्थान रॉयल्स के कप्तान के रूप में भी इंडियन प्रीमियर लीग का पहला संस्करण 2008 भी जीता था, ठीक है। आईपीएल में जो राजस्थान रॉयल्स की थी उस टीम में भी रहे ये कप्तान और उन्होंने उस टाइम पे 2008 में जीता था, पहला संस्करण ही जीत लिया था, अपने में ही ग्रेट पर्सनैलिटी, ठीक। हेमनंदा बिस्वाल की बात करें, 1 दिसंबर 1939 को इनका जन्म हुआ, 25 फरवरी 2022 को इनका निधन हो गया। अभी हाल में ही निधन हुआ है इनका। मैंने जैसे बताया, मैं मार्च फरवरी जनवरी पूरा मैंने इंक्लूड कर रखा, मतलब ये मान लीजिए 2022 तक के जितने भी ग्रेट पर्सनालिटीज़ का निधन हुआ है वो सब मैंने इंक्लूड कर रखा है। तो ये कौन थे? हेमानंद बिस्वाल जी, उड़ीसा के पहले आदिवासी मुख्यमंत्री और साथ ही राज्य के आखिरी कांग्रेसी मुख्यमंत्री थे ये। इनका निधन हो गया, 82 वर्ष की आयु में इनका निधन हुआ, ठीक। इनके बारे में थोड़ा जानते हैं हम। झारसुगुड़ा जिले के भुवा आदिवासी बिस्वाल ने 1989, 1990 और 1999 से 2000 तक दो बार मुख्यमंत्री के रूप में कार्य किया है, ठीक है। और वो पहली बार 1974 में लाइकेरा निर्वाचन क्षेत्र से उड़ीसा विधानसभा के लिए भी चुने गए थे। जब पहली बार आ गया तो अपने में इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। वह एक ही सीट में छह बार विधायक के रूप में चुने गए हैं। रिकॉर्ड बनाना बहुत बड़ी बात है ऐसा। 2009 में वह सुंदरगढ़ से सांसद चुने गए थे, ठीक। तो सबसे पहली बार 1974 में लाइकेरा निर्वाचन से भी चुने गए थे ये।
नेक्स्ट अपना मेकापति गौतम रेड्डी जी, इनका जन्म 2 नवंबर 1971 को हुआ और निधन इनका 21 फरवरी 2022 को हो गया। ये कौन थे, क्या थे, इनके बारे में जानते हैं। आंध्र प्रदेश के उद्योग मंत्री मेकापति गौतम रेड्डी का निधन हो गया। ये आंध्र प्रदेश के उद्योग मंत्री थे, ठीक। तो रेड्डी जी ने आंध्र प्रदेश के नेल्लोर जिले के आत्मकुर विधानसभा क्षेत्र में दो बार विधायक रहे थे। ये वह आंध्र प्रदेश में minister for industries, commerce and information technology के मंत्री रहे हैं, ठीक, आंध्र प्रदेश से हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं शकुंतला चौधरी जी के बारे में। 1920 में इनका जन्म हुआ और 20 फरवरी 2022 को अभी हाल में ही इनका निधन हो गया। ये कौन थी, क्या थी, जानते हैं। प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी और गांधीवादी सामाजिक कार्यकर्ता शकुंतला चौधरी का निधन हो गया। 102 साल की आयु में इनका निधन हुआ। उनको शकुंतला बाई देव के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। इनका निकनेम पूछा जा सकता है कि कौन सा इनका फेमस नेम था, शकुंतला बाई देव। उन्हें 2022 में पद्मश्री पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। वह असम के कामरूप के रूप में भी जानने वाली थी, रहने वाली थी, ठीक। गांधीवादी जीवन शैली और लोकप्रिय बनाने के लिए अपनी प्रतिबद्धता और समर्पण के लिए जानी जाती थी। इन्होंने महिलाओं के लिए, बच्चों के लिए बहुत काम किया था, इसीलिए इनको सोशल वर्कर भी बोलते थे, क्योंकि उन्होंने बहुत अच्छा काम किया था। गांधीवादी जीवन रही हमेशा, ठीक है। और शकुंतला बाई देव के नाम से इनको जाना जाता था, ठीक। और पद्मश्री पुरस्कार से भी इनको सम्मानित किया गया था। असम के कामरूप की रहने वाली थी ये। नेक्स्ट है रवीश तिवारी जी, ठीक है। वरिष्ठ पत्रकार रवीश तिवारी का निधन हो गया। बहुत फेमस पर्सनालिटी थे ये भी। वह इंडियन एक्सप्रेस के राष्ट्रीय ब्यूरो प्रमुख थे, ठीक। इससे पहले उन्होंने इकोनॉमी टाइम्स में वरिष्ठ सहायक संपादक, इंडिया टुडे में एसोसिएट एडिटर और इंडियन एक्सप्रेस में वरिष्ठ सहायक संपादक के रूप में कार्य किया था, ठीक है। इनका कार्य पूछ सकते हैं किस किस में काम किया था, इकोनॉमी टाइम्स में, इंडिया टुडे में और इंडियन एक्सप्रेस वे में, ठीक। नेक्स्ट है अपना बप्पी लहरी। जैसे कि सब जानते हैं बप्पी लहरी जी को। इनका जन्म 27 नवंबर 1952 में हुआ और निधन इनका 15 फरवरी 2022 में हुआ। ये कौन थे, क्या थे, इनके बारे में थोड़ा जानते हैं। जैसे कि सभी जानते हैं, गायक थे, संगीतकार थे। 69 वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। म्यूजिक इंडस्ट्री से रिलेटेड थे, इनको बप्पी दा बोलते थे म्यूजिक इंडस्ट्री में, ठीक। और उनका आखिरी, ये ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है, उनका आखिरी, क्योंकि सबको पता चल गया निधन हो गया बप्पी जी का, ठीक। आखिरी बॉलीवुड 2020 की फिल्म बागी 3 के भंकत था इनका, ठीक है, ये आखिरी सॉन्ग था इनका। उनका असली नाम अलोकेश लाहरी था। रियल नेम पूछ सकते हैं क्योंकि सब लोग इनको बप्पी दा जानते हैं, रियल नेम पे कोई ध्यान नहीं देगा। अलोकेश लाहरी जी था, ठीक है। वह 2014 में भाजपा में शामिल हुए थे। नेक्स्ट है अपना राहुल बजाज जी। 10 जून 1938 में इनका जन्म हुआ। 12 फैब 2022 को इनका निधन हो गया। कौन थे, क्या थे, जानते हैं। जाने माने उद्योगपति और बजाज ऑटो के पूर्व चेयरमैन राहुल बजाज का निमोनिया और दिल की बीमारी से इनका निधन हो गया।
बहुत ही ज़्यादा माने जाने रहे हैं ये, ठीक है। उन्हें 2001 में तीसरे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया था। वह बजाज ऑटो की मूल कंपनी बजाज समूह के अध्यक्ष चेयरमैन एमेरिट्स थे, ठीक है। उन्होंने अप्रैल 2021 में बजाज ऑटो के गैर कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में पद छोड़ दिया था और नीरज बजाज को ये जिम्मेदारी दे दी थी उन्होंने, ठीक है। तो बजाज ऑटो के पूर्व चेयरमैन के रूप में इनको जाना जाता है, राहुल बजाज जी को। से अपने ल्यूक मॉन्टेगियर, इनका जन्म 18 अगस्त 1932 और इनका निधन हाल में ही 8 फरवरी 2022 में। और बहुत फेमस पर्सनालिटी है, ये किससे रिलेटेड है जानते हैं। यह फ्रांसीसी वायरोलॉजिस्ट थे, ठीक है, और जिन्होंने एड्स का कारण बनाने वाला वायरस की खोज की थी। 2008 में इनको नोबेल पुरस्कार से साझा किया गया था, ठीक है। 89 वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। एचआईवी की खोज 3 जनवरी 1983 को पेरिस में शुरू हुई थी। यह वही दिन था जहां पॉस्चर इंस्टीट्यूट में वायरल ऑन्कोलॉजी यूनिट का निर्देशन करने वाले डॉक्टर मॉन्टेगियर को लिम्फ नोड का एक टुकड़ा मिला था, जिसे एड्स से पीड़ित एक 33 वर्षीय व्यक्ति से हटा दिया गया था, ठीक है। तो इन्होंने मेनली आप ये याद करिए, इन्होंने एड्स का कारण बनाने वाला वायरस की खोज की थी, ठीक। नेक्स्ट है प्रवीण कुमार सोबती जी। जैसे आप पिक्चर में देख ही पा रहे होंगे, कोई महाभारत की जैसी स्टोरी लग रही है, ठीक है। तो इनके बारे में थोड़ा हम जानेंगे। इनका जन्म हुआ था 6 दिसंबर 1947 में और मृत्यु हुई इनकी 7 फरवरी 2022 में। तो ये क्या थे? टीवी श्रृंखला महाभारत में टी भीम की भूमिका निभाने वाले, एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाले, ये एक एथलीट भी रहे हैं, अभिनेता भी रहे हैं। प्रवीण कुमार सोबती जी का निधन हो गया। अगर बच्चों ने सबने देखी होगी टीवी सीरीज, ऐसे देखते हैं टीवी में महाभारत वगैरह आती है, उसमें भीम की भूमिका निभाई थी इन्होंने, ठीक है। तो भीम की तो भूमिका निभाई एक्टर के तौर पे, लेकिन उससे पहले ये एथलीट रहे हैं। तो इन्होंने हैमर और डिस्कस थ्रो में विभिन्न एथलेटिक्स स्पर्धाओं में देश का प्रतिनिधित्व किया था। यहाँ तक कि एशियाई खेलों में 4 पदक लेकर आए थे ये, जिनमें 1966 और 1970 में 2 स्वर्ण पदक भी शामिल थे, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी बात है अगर एथलीट में कोई स्वर्ण पदक लेकर आ रहा है अपने देश के लिए, ठीक है। तो एथलीट में भी रहे हैं, अभिनेता भी रहे हैं, मेनली अभिनेता के रूप में इनको जानते हैं, ठीक है। एथलीट के रूप में भी जानते थे पहले इनको बहुत अच्छे से, अगर अभी की बात करें तो भीम के रूप में इनको जानते हैं। तो प्रवीण कुमार सोबती ने 1966 में राष्ट्रमंडल खेलों कॉमनवेल्थ गेम्स के दौरान हैमर थ्रो में भी रजत पदक जीता है। तो इनकी अचीवमेंट्स पूछे जा सकती है। ये तो हमें पता चल गया कि जो भीम थे उनकी डेथ हो गई, ठीक है। इनका रियल नेम है प्रवीण कुमार सोबती, ठीक है। इन्होंने क्या क्या अचीवमेंट किया ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट है अपना चरणजीत सिंह, ठीक है। तो कौन थे ये, क्या थे, पूरा डिटेल में जानते हैं। इनका पहले जन्म जानते थे, 13 फरवरी 1931 में हुआ और इनकी मृत्यु 27 जनवरी 2022 में हुई। पूर्व हॉकी मिडफील्डर चरणजीत सिंह का हृदय गति रोकने और लंबी उम्र से संबंधित बीमारियों से पीड़ित होने के बाद इनका निधन हो गया। 90 साल की उम्र में इनका निधन हुआ। ये कौन थे? 1964 के टोक्यो ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाली भारतीय टीम के कप्तान भी रहे हैं, ठीक है। वह उस भारतीय टीम के सदस्य भी थे जिसने रोम में 1960 खेलों में और 1962 में जकार्ता में एशियाई खेलों में रजत पदक जीते थे।
ठीक है, अपना हॉकी तो वैसे ही फेमस गेम है इंडिया का, ठीक है, तो उसमें स्वर्ण पदक जीतने वाले थे ये, बहुत फेमस पर्सनैलिटी थे चरणजीत सिंह उस टाइम के। ठीक है, कौन थे क्या थे पूरा डिटेल में बता दिया मैंने। ने अपना तोक्षिको कैफू, ठीक, इनका जन्म 2 जनवरी 1931 में हुआ और मृत्यु इनकी 9 जनवरी 2022 में हाल में ही हुई है। कौन है क्या है जानते हैं। जापान के पूर्व प्रधानमंत्री तोशिके कैफू का 91 वर्ष की आयु में निधन हो गया। ठीक है, जापान से रिलेटेड है। उन्होंने 1989 और 1991 तक पीएम के रूप में कार्य किया। ठीक, उन्हें 1991 में फारस की खाड़ी मतलब पर्सियन गल्फ में समुद्री आत्मरक्षा बल भेजने के लिए जाना जाता है। ठीक है, ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि मैरीटाइम सेल्फ डिफेंस फोर्स भेजने के लिए कौन सा फेमस पर्सनैलिटी का अभी हाल में ही निधन हुआ है। ठीक, नेक्स्ट है अपने पंडित बिरजू महाराज, इनको भी सभी जानते हैं, अपनी फेमस पर्सनैलिटी है ये। 4 फरवरी 1937 को इनका जन्म हुआ, 17 जनवरी 2022 को इनका निधन हो गया। कौन है क्या है जानते हैं। महान कथक नृत्यक रहे हैं पंडित बिरजू महाराज, 83 वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। ठीक है, देश के दूसरे सर्वोच्च नारी पुरस्कार पद्म विभूषण से इनको सम्मानित किया गया था। ठीक है, उन्हें उनके शिष्यों और अनुयायियों द्वारा प्यार से पंडित जी या महाराज जी कहा जाता था। वे भारत के सबसे प्रसिद्ध कलाकारों में से एक थे। नेक्स्ट है अपना विक्टोर सनियेव। इनका जन्म जो हुआ 3 अक्टूबर 1945 में और हाल में मृत्यु हुई 3 जनवरी 2022 में। ठीक है, ओलंपिक ट्रिपल जंप 3 बार से स्वर्ण पदक विजेता और पूर्व विश्व रिकॉर्ड धारक विक्टर डैनिलोव सानेव का ऑस्ट्रेलिया में निधन हो गया। ठीक, उन्होंने ओलंपिक खेलों में सोवियत सोशलिस्ट रिपब्लिक संघ का प्रतिनिधित्व किया था। उन्होंने 1969 एथेंस और 1974 रोम में आयोजित यूरोपीय खेलों में स्वर्ण पदक हासिल किया था। ठीक है, तो ओलंपिक में उन्होंने क्या-क्या हासिल किया सब कुछ, अ, डिटेल में है, जान सकते हैं क्योंकि बहुत फेमस पर्सनालिटी थे अपने में ही। ठीक, स्वर्ण पदक लेकर आए जो, जिन्होंने अपने कंट्री के लिए इतना सब काम किया। नेक्स्ट है सिंधु ताई सपकाल। इनका जन्म 14 नवंबर 1948 में हुआ, मृत्यु इनकी 4 जनवरी 2022 में हाल में हुई। बहुत ही ग्रेट पर्सनालिटी है, सोशल वर्कर थी ये, इनको अनाथों की माँ भी कहा जाता है। इन्होंने बहुत सारे ऑर्फन बच्चों को गोद लिया था, उनका पालन पोषण किया था। 73 इयर्स की आयु में इनका निधन हो गया। इनको प्यार से सिंधु ताई या माई के नाम से भी जाना जाता है। इनको पद्मश्री पुरस्कार भी मिला 2021 में। ठीक है, बहुत सारे 2000 अनाथ बच्चों को गोद लिया इन्होंने। उनके जीवन पे एक बायोपिक भी बनी है, मी सिंधु ताई सपकाल जी, जो कि 2010 में रिलीज़ हुई। ये इनकी ग्रेट पर्सनालिटी हैं, इनके अचीवमेंट्स हैं। 2021 में इनको जैसे पद्मश्री मिला और दो, दस, 2000 बच्चों को इन्होंने गोद लिया। इन पे एक बायोपिक बनी है 2010 में। ठीक है, तो यहाँ तक के सारे आज तक के पूरा डिटेल में वीडियो थी ये वाली। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।